नमस्कार, आप देख रहे हैं AB Star News और मैं हूं आपके साथ मनप्रीत कौर। इस बुलेटिन में वक्त हो चला है देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों का। सबसे पहले शुरुआत करते हैं बड़ी खबर से जो सीहोर से सामने आई है, जहां एक बार पुल निर्माण की वजह से लोगों में काफी खुशी देखने को मिली है। बता दें कि सीहोर में ब्यावर फोर लेन मार्ग के अंतर्गत श्यामपुर बस स्टैंड पर एक दशक से चल रहे अंडर पासिंग पुल पर रविवार को रात्रि में ही वाहनों के लिए खोल दिया गया। श्यामपुर तहसील के आबादी वाले क्षेत्र में हमेशा लगने वाले जाम के वजह से लोग काफी परेशान थे और उनसे लोगों को छुटकारा मिल चुका है। बता दें कि रोड पर ट्रैफिक जाम की सबसे ज्यादा समस्या सामने आ रही थी, इसके बावजूद लोग परेशान थे, लेकिन अब तक फोर लेन निर्माण के दौरान पुल बन गया होता, लेकिन इसके बावजूद पुल का निर्माण नहीं हो पाया था, जिससे ट्रैफिक जाम की समस्या से वो परेशान रहते थे और अब उन्हें इस समस्या से छुटकारा मिल चुका है। वहीं मार्ग के दोनों ओर सर्विस रोड में कस्बे के भीतर घनी बस्ती के बीच से होकर निकलने वाले भारी वाहनों के कारण प्रमुख चौराहे पर अक्सर ट्रैफिक जाम की स्थिति बनती थी, लेकिन अब पुल से भारी वाहनों की आवाजाही होने से जहां लोग को ट्रैफिक का जाम समस्या से निजात मिली है, वहीं बता दें कि श्यामपुर बासी इस ब्रिज के ऊपर से शहर के भीतर जाने में काफी खुश महसूस कर रहे हैं। और इसके साथ ही करीब दस साल पहले इस ब्रिज का निर्माण कार्य शुरू किया गया था, जिसे तीसरी निर्माण एजेंसी ने इस पुल निर्माण कार्य को पूरा किया है और जिसके वजह से लोगों में काफी खुशी का माहौल है, लोगों को इस समस्या से निजात मिले है।
लगभग ट्रैफिक से नीचे जो साइड रोड थी वो चल रही थी, तो उनसे जाम की स्थिति बनी रहती थी, आम जनता भी परेशान हो रही थी। तो आज जो हाईवे जो बाइक ऊपर शुरू हो गया है फ्लाईओवर, तो उससे ट्रैफिक वगैरह की समस्या।
रुक करते अगली खबर की ओर। खबर कुरवाई से है। यूपी के कुरवाई में लोगों में काफी आक्रोश देखने को मिला है। बता दें कि यह आक्रोश आपको बता दें कि आक्रोश इतना बढ़ गया कि उन्होंने प्रदर्शन कर दिया। महात्मा विद्यालय के प्रांगण में छात्रों ने नाराजगी जताई है। महात्मा गांधी की पुण्यतिथि नहीं मनाने की वजह से ये पूरी नाराजगी जताई गई है। शासकीय महाविद्यालय द्वारा तीस जनवरी को महात्मा गांधी की प्रतिमा की साफ सफाई न किए जाने से नाराज होकर भारतीय राष्ट्रीय छात्र संगठन के कार्यकर्ताओं ने तहसील प्रांगण पहुंचकर महाविद्यालय के प्राचार्य के खिलाफ जमकर नारेबाजी की और राज्यपाल के नाम पर ज्ञापन सौंपकर प्रधानाचार्य के ऊपर कार्रवाई करने की मांग भी की। और उनका आरोप है कि कॉलेज प्रबंधक ने तीस जनवरी को महात्मा गांधी की पुण्यतिथि नहीं मनाई, न ही प्रतिमा की साफ सफाई की गई। शाम छह बजे तक कोई साफ सफाई न होने पर नुशी के कार्यकर्ताओं ने गांधी प्रतिमा की सफाई कर प्रतिमा पर माल्यार्पण किया। इसके अलावा कॉलेज प्रबंधन का रवैया हमेशा मनमानीपूर्ण रहा, जिसे देखकर पूर्व भी तिरंगे के अपमान का मामला भी इस कॉलेज प्रबंधक के सामने आया था और इस वजह से छात्रों में काफी आक्रोश देखने को मिला। उनमें काफी आक्रोश की वजह से उन्होंने नाराजगी जताई। कॉलेज प्रांगण में ही उन्होंने नाराजगी जाहिर की।
बीती पुण्यतिथि को महात्मा गांधी की जो पुण्यतिथि थी उस पर कॉलेज प्रशासन ने ना ही माल्यार्पण किया, ना ही साफ सफाई की, ना ही उनने मनाई उसके लिए।
इस विषय में क्या क्या किया आप लोगों ने अभी?
इसलिए हमने कॉलेज प्रशासन के लिए कार्रवाई की मांग की, जो कि बापू की मूर्ति की अवहेलना है, साफ सफाई बिल्कुल नहीं है।
ज्ञापन देकर। जी। ज्ञापन में क्या मांग की गई आपके द्वारा?
ज्ञापन में हमने सख्त कार्रवाई की मांग करी है।
रुक करते अगली खबर की ओर। खबर सीहोर से है, जहां एक बार फिर से निरीक्षण किया गया है। जी हां, आपको बता दें कि इस निरीक्षण में सीहोर में राजस्व के भोपाल संभाग उपायुक्त संजू कुमारी श्यामपुर तहसील पहुंची। बता दें कि राजस्व उपायुक्त ने तहसील पहुंचकर परिसर के कोने कोने का जायजा लिया। इस दौरान मौके पर उपस्थित तहसीलदार अतुल शर्मा को आवश्यक दिशा निर्देश दिए गए। निरीक्षक के दौरान लोक सेवा केंद्र, नाजुल, कानूनगो और कंप्यूटर कक्षों का भी निरीक्षण किया गया। लोक सेवा केंद्र का निरीक्षण के दौरान उपस्थित कर्मचारियों से उपायुक्त ने कहा कि किसानों को किसी तरह की नकल लेने में परेशानी नहीं होनी चाहिए। वहीं तहसील परिसर के चारों ओर बाउंड्री वाला निर्माण के लिए भी डिमांड पत्र लिया गया। इस डिमांड पत्र में मौके पर उपस्थित तहसील श्री शर्मा ने कहा कि निरीक्षण के दौरान ग्राम कोटवारों की त्रुटियां भी गिनी जाएंगी। वहीं गश्त लगाने की बात भी कही गई। इस दौरान नायब तहसील ज्योति प्लेट सहित राजस्व विभाग का स्थानीय अमला भी उपस्थित रहा।
हाँ, कमिश्नर सर का निरीक्षण था, उसके तहत उपायुक्त मैडम आई थी, निरीक्षण किया और सभी सेवाएं लगभग दुरुस्त पाई गई और उसमें और भी निर्देश दिए गए हैं, उनको शीघ्र ही सही कर लिया जाएगा।
रुक करते हैं अगली खबर की ओर। खबर अमृतसर से है। पंजाब के अमृतसर में एक युवक ने अपने आप को गोली मार दी। बता दें कि उसने आत्महत्या का प्रयास किया और उसकी मृत्यु हो गई। अमृतसर के गुरु तेग बहादुर नगर में एक फाइनेंस ने अपनी पत्नी को गोली मारने के बाद अपने चार साल के बेटे को गोली मार दी और खुद भी आत्महत्या कर ली। मृतक युवक का नाम विक्रमजीत सिंह बताया जा रहा है। मृतक के परिजनों के मुताबिक उन्हें फोन आया कि उनके जीजा ने अपने आप को गोली मार ली। जब तक वह पहुंचे तो उनकी बहन की मौत हो चुकी थी और उनके भांजे और उनके जीजा की भी मौत हो चुकी थी।
वहीं बता दें कि उनका कहना है कि उनके जीजा ने मार्केट से पैसे लेने थे, लेकिन अभी तक उन्हें इस बारे में कुछ ज्यादा जानकारी नहीं है। बता दें कि लेकिन इस पास से उनके नोट भी बरामद किया गया। इस सुसाइड नोट में उन्होंने लिखा था कि वह अपनी मौत के खुद जिम्मेवार है। उन्होंने अपनी आत्महत्या कर ली और अपने चार साल के बेटे को भी गोली मार दी।
ਹੁਣ ਤੱਕ ਦਾ ਪਤਾ ਇਹ ਲੱਗਾ ਵੀ ਅਹ, ਇਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਬਿਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਘਰ ਵਾਲਾ, ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਗੋਲੀ ਗਾਲੀ ਆਪਸ 'ਚ ਸੁਸਾਈਡ ਕੀਤਾ। ਅਸੀਂ ਵੈਰੀਫਾਈ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ ਸਿਚੁਏਸ਼ਨ ਹੋਏਗੀ ਉੱਦਾਂ ਦੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ।
ਸਰ, ਕਿਹੜੀ ਗਨ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜੀ?
ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਜੇ ਕੁਝ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ। ਬਿਕਰਮਜੀਤ ਸਿੰਘ ਹੈ ਘਰ ਦਾ ਮਾਲਕ, ਉਹਦੀ ਵਾਈਫ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦਾ ਬੱਚਾ ਹੈ।
ਸਰ, ਤੁਸੀਂ ਮੌਕੇ ਤੇ ਪਹੁੰਚੋ, ਕੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਜੀ ਘਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ?
ਘਰਦਿਆਂ ਕੋਲੋਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਹੀ ਚੱਲੇ ਆ ਵੈਰੀਫਾਈ ਕਰ।
रुक करते खबर की ओर। आपको बता दें हरियाणा से ये खबर सामने आई है, जहां गुड़गांव के हरियाणा में इस बार कोरोना की वजह से ऑनलाइन जानकारी दी जा रही है। जी हां, आपको बता दें कि गुड़गांव से ये खबर सामने आई है, जहां हरियाणा में सत्तर प्रतिशत लड़कियों ने ये पूरी प्रतियोगिता में भाग लिया। इस ऑनलाइन प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। हरियाणा के हर जिले, हर ब्लॉक, हर बस्ती से, हर कोने से बच्चों ने इसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। ऑनलाइन राज्य स्तरीय बाल महोत्सव प्रतियोगिता में चार लाख पैंतीस हजार बच्चों ने अपना समर्थन दिया। ऑनलाइन राज्य स्तरीय बाल महोत्सव प्रतियोगिता में कई बड़ी बड़ी हस्तियां भी शामिल हुई हैं। वही बता दें कि प्रतियोगिता में जीतने वाले तेरह हजार बच्चों को बाईस लाख की धनराशि इनाम के तौर पर दी गई। प्रतियोगिता में पंजाब, चंडीगढ़ और हिमाचल के जजों को भी बुलाया गया, जिन्होंने प्रतियोगिता में बच्चों का चुनाव किया। बता दें कि लोगों में काफी खुशी का माहौल दिखा। ये ऑनलाइन प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। कोरोना काल की वजह से बच्चों में काफी उत्साह तो नजर आया, पर ऑनलाइन प्रतियोगिता का कुछ और ही मजेदार नजारा देखने को भी मिला।
कोविड के कारण सारी चीजें अस्त व्यस्त हो गई, फिजिकल हमारे सारे कार्यक्रम बंद हो गए और हमारे जो बाल भवन जिलों की इकाइयां चलती हैं उनको बंद कर दिया गया। और चूंकि इस कोविड में दो चीजों को लेकर के ज्यादा सतर्कता बरतने की बात कही गई थी, चाहे वो बुजुर्ग हैं और चाहे बच्चे, तो इसमें जो दूसरा नाम लिया गया था सतर्कता के नाते, वो हमारा मेन क्लाइंट है। कोविड।
रुक करते अगली खबर की ओर। खबर छत्तीसगढ़ से है। बता दें कि छत्तीसगढ़ से ये बड़ी खबर सामने आई है, जहां गैस टैंकर पलटने से एक बड़ा हादसा हुआ है। मध्य प्रदेश गुना से रायपुर जा रही गैस टैंकर पलटने से ये बड़ा हादसा हुआ। मौके पर पुलिस बल तैनात, वहीं रेस्क्यू जारी कर दिया गया। बता दें कि नेशनल हाईवे पर ये पूरा हादसा हुआ। गैस टैंकर के पलटने की खबर से आसपास के इलाकों में दहशत का माहौल देखने को मिला। घटनास्थल पर भारी संख्या में पुलिस बल की तैनाती की गई है। वहीं एहतियात बरतते हुए नेशनल हाईवे सड़क को दोनों तरफ से एक किलोमीटर के दायरे को सील कर दिया गया है। काफी देर तक आवाजाही इस वजह से बाधित भी रही, जिसके बाद लोगों के लिए वन वे सिंगल रूट को डाइवर्ट कर दिया गया। सुरक्षा के तगड़े इंतजाम भी किए गए। ये बड़ा हादसा नेशनल हाईवे से सामने आया है, पर पुलिस की पूरी अच्छी कार्रवाई की वजह से सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए।
ये टैंकर है, एबिस के सामने पलटी है। सवेरे हमको सूचना मिली, हम मौके पे आए। उसके बाद में पता चला कि बहुत ही ज़्यादा इन्फ्लेमेबल है, तो हमने सिक्योरिटी प्रिकॉशन पूरे बरते हैं। पूरा रोड में ट्रैफिक डाइवर्ट कर दिया गया है। एन डी आर एफ की टीम भी आ गई है। हमने भिलाई कंट्रोल का ही मदद लिया, बी एस पी प्लांट से भी हमने जानकारी लिया, लेकिन उनके पास ऐसा कोई टीम नहीं मिला। अभी एक रेस्क्यू टीम सिलतरा रायपुर से आ रही है, वो गई है, चेक कर रही है। हमारे एफ एस एल डॉक्टर भी जाके चेक कर रहे हैं। ये टैंकर है।
रुक करते हैं अगली खबर की ओर। खबर रायपुर से है। बता दें कि रायपुर में यह बड़ा हादसा सामने आया है, जहां पुलिस की गाड़ी पलट गई है। बता दें कि राजधानी रायपुर के छेड़ी खेड़ी ट्रैक्टर आइलैंड के सामने पुलिस की गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, जिसमें जी आर पी रायपुर के लाइन हाजिर मिंज सहित पांच पुलिसकर्मी घायल हो गए हैं, जिन्हें अस्पताल ले जाया गया। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार महासमुंद के पटेवा स्थित फायरिंग रेंज से ये फायरिंग रेंज के पास का ये पूरा मामला है, जहां घायल पुलिस जवानों को इलाज के लिए मेकाहारा अस्पताल ले जाया गया। जानकारी के मुताबिक रॉन्ग साइड से आ रही वाहन को बचाने के चलते पुलिस की वाहन पेड़ से जा टकराई, जिसके वजह से ये पूरा हादसा हुआ और पुलिस की गाड़ी, पुलिस की वाहन इस टकराव की वजह से हादसे की शिकार हो गई। रुक करते हैं अगली खबर की ओर। खबर छत्तीसगढ़ से है। बता दें कि छत्तीसगढ़ में मुंगेली जिले के लोरमी अंतर्गत ग्राम औरंबाधा में माता रजीमा जयंती महोत्सव कार्यक्रम में निर्धारित समय पर हेलीकॉप्टर पहुंचे गृह मंत्री ताम्रध्वज साहू। आपको बता दें कि गृह मंत्री वहां पहुंचे। लोरमी आगमन पर साहू समाज की अगुवाई में कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने गृह मंत्री का आतिश स्वागत किया। लोगों ने काफी उनका स्वागत किया और उसके बाद ये उन्होंने कई लोगों से अपने अभिभाषण किया, जिसमें उन्होंने समाज के कार्यशीलता के बारे में बताया। गृह मंत्री का आज आतिशबाजी से वहां स्वागत किया गया। मुंगेली से यह खबर सामने आई है, जहां समाज को संगठित करने पर ये पूरा जोर दिया गया। इस स्वागत के बाद गृह मंत्री ने समाज को संगठित करने पर जोर दिया।
रुकते अगली खबर की ओर। खबर कुरुक्षेत्र से है। हरियाणा कुरुक्षेत्र से ये खबर सामने आई है, जहां कुरुक्षेत्र हरियाणा पिछड़े वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग कल्याण निगम की अध्यक्षता निर्मला बैरागी ने कहा कि दिव्यांगजनों के आर्थिक एवं सामाजिक उत्थान के लिए सरकार की योजनाओं का लाभ दिया जा रहा है। इस निगम की तरफ से प्रयास किया जा रहा है कि प्रत्येक योग्य प्रार्थी तक सरकार की योजना का लाभ पहुंचे, ताकि प्रार्थी स्वरोजगार बने। इसके साथ ही स्थापित करने के बाद अपना पालन पोषण सही तरीके से कर सके। इस वजह से ऋण के साथ उन्हें काफी आसानी हो, ऋण लेने में तथा ऋण देने में भी काफी आसानी हो। इस पूरी बात का जायजा लिया जा रहा है।
कुरुक्षेत्र में हमारी एक महत्वपूर्ण जो है ये बैठक हुई है और इसमें हमारा जो डिपार्टमेंट है यानी कि पिछड़ा कल्याण निगम, पिछड़ा कल्याण निगम, इसमें एक शब्द कमजोर भी आता है बीच में, उसके लिए ये डिपार्टमेंट काम करता है। यानी कि जो हमारे आज के संदर्भ में बताऊं तो आज का संदर्भ ये है जो हमारे दिव्यांग है यानी विकलांग है, जिसका उनको हम जो है ना ये राशि वितरित एक लाख रुपए का लोन देते हैं उनके अपने काम करने के लिए, निजी काम करने के लिए, आत्मनिर्भर बनने के लिए उनको लोन दिया जाता है।
रुक करते अगली खबर की ओर।
कुरुक्षेत्र में।
खबर कुरुक्षेत्र से है। हरियाणा के कुरुक्षेत्र में एक बार फिर किसानों ने हल्ला बोल दिया है। बता दें कि किसान काफी आक्रोशित नजर आए हैं। इसके बाद किसानों ने पटियाला से चलकर किसानों की जागरूक यात्रा रैली निकाली है। इस रैली ने कुरुक्षेत्र में अपना आगमन किया। कुरुक्षेत्र में किया इन्होंने किसानों का स्वागत। किसानों ने इनका काफी स्वागत भी किया है। कुरुक्षेत्र में यात्रा सिंधु बॉर्डर पर जाकर ही खत्म होने वाली है। ये बताया जा रहा है ये पूरी यात्रा सिंधु बॉर्डर पर जाकर खत्म की जाएगी। किसान नेता नरेंद्र सिंह ने बताया कि किसानों को जागरूक करने के लिए यही यात्रा निकाली जा रही है। ये पूरी यात्रा किसानों को जागरूक करने के लिए निकाली गई है। इस यात्रा में हजारों की संख्या में किसान भाग ले रहे हैं। वहीं सरदार रणधीर सिंह ने बताया कि हम पांचवी बार दिल्ली बॉर्डर पर जा रहे हैं और अब संविधान खतरे में है, अब सब शिक्षित हैं। उन्होंने ये साफ तौर पर कहा कि वो सभी शिक्षित है और संविधान इस बार खतरे में आ सकता है। यह यात्रा पटियाला से चलकर पंजाब और हरियाणा के अलग अलग जिलों में गुजरती हुई कुरुक्षेत्र से होती हुई सिंधु बॉर्डर तक पहुंचेगी। आज हमारा कुरुक्षेत्र पहुंचने पर किसान भाइयों ने स्वागत किया। इस तरह की उन्होंने बात की कि इस बार उनका प्रदर्शन इसी तरह जारी रहेगा। उन्होंने अपना आक्रोश दिखाया और ये जागरूकता यारी किसानों के लिए निकाली कि जागरूक कर सके वो किसानों को कि किसी तरह वो इस यात्रा में शामिल हो जाए।
अ, हम मेरा नाम नरेंद्र सैनी है और हम पंजाब के एक गांव से आए हैं। जितने आप लोग देख रहे हैं ना, सिर्फ एक गांव से लोग हैं, कम से कम पच्चीस से तीस गाड़ियां हैं। और कहने को तो हम किसान हैं, पर जो गोदी मीडिया है ना, वो हमें आतंकवादी बताता है। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से उस गोदी मीडिया को दिखाना चाहता हूं कि हम कितना बारूद लेके सिंघू बॉर्डर पे जा रहे हैं। और दिखाता हूं मैं आपको, ये है मटर, ये है गोभी, इसकी हम सब्जी बना के उनको खिलाएंगे, उनका पेट भरेंगे। ये है हथियार। उसके बाद आटा पड़ा है जिसकी हम रोटी बना के उनको खिलाएंगे। ये उनको लगता है कि हम आतंकवादी हैं, तो हम आतंकवादी हैं। जो उनका पेट भरते हैं ना पूरे India का, तो हम आतंकवादी ही हैं।
ਤਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਅੱਜ ਸਾਡਾ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਪਟਿਆਲਾ, ਪਿੰਡ ਦੇਵੀ ਨਗਰ ਹੀਰਾ ਸਿੰਘ ਵਾਲਾ, ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਸਮੂਹ ਨੇ, ਸਮੂਹ ਨਗਰ ਨੇ ਆਪਣਾ ਪੰਚਾਇਤ ਕਰਕੇ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਆਪਾਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ, ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਪੰਜਵੀਂ ਵਾਰ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਦਿੱਲੀ ਮੋਰਚੇ ਤੇ। ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਨੇ ਹਰੇਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਮਤਲਬ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਸਤੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਲਾ ਲਓ, ਹੋਰ ਪੈਸਾ ਧੇਲਾ, ਮਤਲਬ ਸਬਜ਼ੀ, ਫਲ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਸਭ ਕੁਝ ਪਹੁੰਚਾਇਆ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪੰਜਵੀਂ ਵਾਰ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸੀਗਾ ਅੱਜ ਤੋਂ ਵਿੱਚ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਜਿਹਾ ਲਾਲ ਕਿਲੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਛੱਬੀ ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ ਜੋ ਹੋਇਆ, ਇਹ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸਾਡੇ ਕਿਸਾਨ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਅੰਦੋਲਨ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਬੈਕਫੁੱਟ ਤੇ ਲਿਆਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ।
इस बुलेटिन में अभी के लिए इतना ही। जुड़े रहिए AB Star News के साथ।